हेलो फ्रेंड्स, आपका स्वागत है हमारे चैनल Glance Academy पर। फ्रेंड्स, आज हम लेकर आए हैं घटना चक्र में जो है एंशियंट। एंशियंट में हम पढ़ रहे हैं जैन धर्म। आइए स्टार्ट करते हैं। I hope आपकी तैयारी अच्छी चल रही होगी। आप लोग कैसे कमेंट बॉक्स में ज़रूर आंसर दीजिए। जैन शब्द संस्कृत के जिन शब्द से मिलकर बना है, जिसका अर्थ होता है विजेता। जैन संस्थापकों को जो है तीर्थंकर, जबकि जैन महात्माओं को निर्ग्रंथ कहा गया है। जैन संस्थापक संस्थापकों को क्या कहा गया है? तीर्थंकर कहा गया है। अब महात्माओं को जो है निर्ग्रंथ कहा गया है। जैन धर्म में कुल चौबीस तीर्थंकर हुए हैं अभी तक, जिन्होंने समय पर, जिन्होंने समय समय पर जैन धर्म का प्रचार प्रसार किया है। ये हैं आपके ऋषभदेव या आदिनाथ, इन्हीं को कहते हैं। पहले तीर्थंकर हैं आपके, अजीतनाथ हैं या दूसरे, संभवनाथ जी तीसरे हैं। और सभी को आपको जाने की ज़रूरत नहीं है। लास्ट में देखते हैं कहाँ से देखना है। उन्नीस नंबर पे हैं आपके मल्लीनाथ और बीस नंबर पे है मुनिश्रुवत, इक्कीस पे हैं आपके नमीनाथ, बाईसवें पे है नेमीनाथ या अरिष्टनेमी, तेईसवां आपका इम्पोर्टेंट है पार्श्वनाथ और चौबीसवें हैं आपके महावीर स्वामी जी। जैन धर्म के प्रथम तीर्थंकर कौन है? ऋषभदेव हैं, जिनका नाम आदिनाथ भी है। इनके अन्य नाम है ऋषभनाथ, आदिनाथ, वृषभनाथ भी है। ऋषभदेव एवं अरिष्टनेमी का जो अरिष्टनेमी है, इनका उल्लेख जो है आपका ऋग्वेद में मिलता है। तो ऋग्वेद में किस, किन दोनों लोगों का नाम मिलता है? तो ऋषभदेव और अरिष्टनेमी का। पार्श्वनाथ जो है जैन धर्म के तेईसवें तीर्थंकर माने जाते हैं। इनका जन्म कहाँ हुआ है? तो काशी या वाराणसी में हुआ है। इनके पिता अश्वसेन जो है काशी के राजा थे। पार्श्वनाथ को वाराणसी के निकट आश्रम पद उद्यान में ज्ञान प्राप्त हुआ था। उनका परिनिर्वाण सम्मेत शिखर या सम्मेत पर्वत पर हुआ था। पार्श्वनाथ ने अपने अनुयायियों को चातुर्याम शिक्षा का पालन करने के लिए कहा। कौन सी शिक्षा? चार शिक्षा इन्होंने दी थी। कौन कौन सी हैं ये? सत्य, अहिंसा, अस्तेय, अपरिग्रह। अस्तेय मीन्स होता है चोरी ना करना, अपरिग्रह मीन्स होता है धन का संरक्षण ना करना है, बहुत ज़्यादा धन ना रखना, जितनी आवश्यकता है उतनी मात्रा में रखना है। महावीर स्वामी का जन्म जो है वैशाली के निकट कुंडग्राम या कुंडलपुर में लगभग पाँच सौ निन्यानवे ईसा पूर्व में हुआ। तो कब हुआ इनका जन्म? पाँच सौ निन्यानवे में। कहाँ पे? कुंडग्राम में हुआ है, वैशाली के। इनके पिता जो है सिद्धार्थ कहाँ यागृत या ज्ञात्रिक क्षत्रियों के संघ के प्रधान थे। ये किस कुल के थे? ज्ञात्रिक थे। इनकी माता जो त्रिशला है अथवा विदेह दत्ता वैशाली के लिच्छवी गणेश, लिच्छवी की चेटक की बहन है। लिच्छवी गणेश जो है चेटक उनकी बहन है। कौन? त्रिशला। महावीर स्वामी के बचपन का नाम वर्धमान है। महावीर स्वामी के बचपन का नाम क्या है? तो वर्धमान है। इनकी पत्नी का नाम जो है यशोदा या कुंडिन्य गोत्र की कन्या है ये।
किस गोत्र की है? तो कुंडिन गोत्र की। इससे उन्होंने अड़ोज्या या प्रियदर्शना प्रियदर्शना नाम की पुत्री उत्पन्न हुई थी। तो महावीर स्वामी की पुत्री कौन थी? प्रियदर्शना या अड़ोज्या थी। इनका विवाह जो है जमाली के साथ हुआ था। किसके साथ हुआ? जमाली के साथ हुआ, जो महावीर के प्रथम शिष्य भी कहलाए थे। जैन धर्म में पूर्ण ज्ञान के लिए कैवल शब्द का प्रयोग किया गया है। जिसको पूर्ण ज्ञान प्राप्त होता है वो कैवल्य को प्राप्त हो गया है। महावीर स्वामी को बारह वर्षों में, बारह वर्षों की जो है कठोर तपस्या तथा साधना के पश्चात जिम्बरी, जिम्भिका ग्राम के समीप ऋजुपालिका नदी, कौन सी नदी? ऋजुपालिका नदी के तट पर साल वृक्ष के नीचे कैवल या पूर्ण ज्ञान प्राप्त हुआ था। ज्ञान प्राप्ति के पश्चात केवलिन अरहत यानी योग्य, जीन यानी विजेता तथा निर्गंथ यानी बंधन रहित कहलाए। कौन कहलाए? तो महावीर स्वामी जी कहलाए। केवल प्राप्ति के पश्चात महावीर स्वामी ने अपने सिद्धांतों का प्रचार प्रारंभ किया। वैशाली के लिच्छवी सरदार चेटक, जो उनके मामा थे, जैन धर्म के प्रचार में मुख्य योगदान भी दिया। महावीर स्वामी को उनके प्रथम शिष्य जो थे जमाली, जो इनके दामाद भी थे, से मतभेद हो गया। मतभेद का कारण क्रियमा क्रियमाणकृत सिद्धांत है, जो कार्य करते ही पूर्ण हो जाना था। इस मतभेद के कारण जमाली ने संघ छोड़ दिया और एक नए सिद्धांत बहुरतवाद या कार्य पूर्ण होने पर ही पूर्ण माना जाए का प्रतिपादन किया। जैन धर्म में दूसरा विद्रोह जो है जमाली के विद्रोह के दो वर्ष बाद तीस गुप्त ने किया था। मखली गोसाल ने आजीवक संप्रदाय की स्थापना की। ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है आपका कि मखली गोसाल ने किसकी स्थापना की? तो आजीवक संप्रदाय की स्थापना की। इनका मत क्या था? नियतिवाद था। इनके अनुसार संसार की प्रत्येक वस्तु भाग्य के द्वारा, भाग्य द्वारा पूर्व नियंत्रित एवं संचालित होती है। नियतिवादी का मतलब यही होता है। पाँच सौ सत्ताईस ईसा पूर्व के लगभग बहत्तर वर्ष की आयु में राजगृह या राजगीर के समीप जो है स्थित पावापुरी नामक स्थान पर महावीर ने अपना शरीर त्याग दिया या इनकी मृत्यु हो गई। कहाँ हुई? तो पावापुरी या राजगीर में हुई महावीर की मृत्यु। महावीर स्वामी ने पंच महाव्रत की शिक्षा दी। कौन सी शिक्षा दी? तो पंच महाव्रत। और चार महाव्रत को किसने दिया था? तो ये आपके पार्श्वनाथ ने दिया था। अब पांचवा जो है महावीर स्वामी ने इसमें सिर्फ एक जोड़ा था, ब्रह्मचर्य जोड़ा था। सत्य, अहिंसा और अस्तेय परिग्रह तो आपके पार्श्वनाथ द्वारा ही दिए गए थे। महावीर ने सिर्फ इसमें ब्रह्मचर्य जोड़ा था। प्रथम चार व्रत जो है पार्श्वनाथ के समय से ही प्रचलित है। महावीर ने इसमें पांचवा महाव्रत ब्रह्मचर्य को जोड़ दिया।
जैन धर्म में गृहस्थों के लिए पंच महा महाव्रत अणुव्रत के रूप में व्यवहृत हुआ या व्यवहार में आया। जो गृहस्थ जीवन व्यतीत करते थे वो अणुव्रत का व्यवहार करते थे, मतलब उसका पालन करते थे, क्योंकि संसार में रहते हुए इन महाव्रतों को पूर्णतः पालन करना संभव नहीं था, इसलिए आंशिक रूप से इनके पालन के लिए कहा गया। ये पंच अणुव्रत कौन कौन से थे? तो अहिंसा अणुव्रत, सत्या सत्या अणुव्रत, अस्तेय अणुव्रत और ब्रह्मचर्य अणुव्रत और अपरिग्रह अणुव्रत। महावीर स्वामी ने वेदों की अपौरुषेय, मतलब ईश्वर द्वारा कि वेदों की रचना किसके द्वारा हुई, तो ईश्वर के द्वारा स्वीकार करने से इनकार कर दिया कि जो है वेदों की रचना ईश्वर के द्वारा नहीं की गई है, तथा धार्मिक सामाजिक रूढ़ियों एवं पाखंडों का विरोध किया। उन्होंने आत्मवादियों तथा नास्तिकों के एकांतिक मतों को छोड़कर बीच का मार्ग अपनाया, जिसे उन्होंने अनेकांतवाद तथा स्यादवाद कहा। स्यादवाद को ही अनेकांतवाद भी कहा। स्यादवाद को स्यादवाद को सप्तभंगिनी के नाम से भी जाना जाता है। यह ज्ञान की सापेक्षता का सिद्धांत है। महावीर स्वामी पुनर्जन्म एवं कर्मवाद में विश्वास करते थे, किंतु ईश्वर के अस्तित्व में उनका विश्वास नहीं था। तो महावीर का विश्वास किसमें नहीं था? ईश्वर में नहीं था। यहाँ से प्रमुख जैन तीर्थंकर हैं और प्रतीक चिन्ह दिए हुए हैं, देखते हैं। ऋषभ देव का प्रतीक चिन्ह बैल या वृषभ होता है। अजीतनाथ का जो है हाथी, संभवनाथ का अश्व। ये तीन आप इंपॉर्टेंट ऊपर के याद कर लीजिए और नीचे के आप यहाँ से यहाँ याद कर लीजिए। मल्लीनाथ का कलश है, नेमीनाथ का नील नीम कल नील कमल है और नेमीनाथ का जो है शंख है, पार्श्वनाथ का सर्प है, महावीर स्वामी का सिंह है। महावीर स्वामी का सिंह, पार्श्वनाथ का सर्प, यही चार पांच याद कर लीजिए, ये इंपॉर्टेंट है, अगर पूछेगा तो इन्हीं में से पूछता है। तो अज्ञान के कारण कर्म जो है जीव की ओर आकर्षित होने लगता है, जिसे आश्रव कहते हैं। जब अज्ञान के कारण कर्म जो है जीव की ओर आकर्षित होने लगे तो उसे क्या कहते हैं? आश्रव कहते हैं। क्रोध, लोभ, मान, माया आदि को प्रवृत्तियां जो है कसाय हैं, जो अज्ञान के कारण उत्पन्न होती हैं। जैन धर्म में मोक्ष के लिए तीन साधन आवश्यक बताए गए हैं, सम्यक दर्शन, सम्यक ज्ञान और सम्यक चरित्र। ये इंपॉर्टेंट है। तो मोक्ष के लिए कौन से तीन? दर्शन, ज्ञान और चरित्र याद रखना है। इन तीनों को जैन धर्म में त्रिरत्न बताया गया है। जैन धर्म के तीनों को क्या बताया गया? त्रिरत्न। जबकि बौद्ध धर्म का त्रिरत्न क्या है? बुद्ध, धम्म, संघ।
त्रिरत्नों का अनुसरण करने से कर्मों का जीव की ओर प्रवाह जो है रुक जाता है, जिसे हम संवर कहते हैं। ये भी इम्पोर्टेंट है आपके लिए। इसके बाद जीव में पहले से व्याप्त कर्म समाप्त होने लगते हैं, इसे निर्जला कहते हैं। निर्जला किसे कहते हैं? जब इसके बाद जीव में पहले से व्याप्त कर्म समाप्त होने लगे, उसे निर्जला कहा जाता है। जब जीव में कर्म का अवशेष पूर्ण समाप्त हो जाता है, तब वह मोक्ष को प्राप्त कर लेता है। जैन धर्म में अनंत चतुष्टय, अनंत ज्ञान, अनंत दर्शन, अनंत वीर और अनंत सुख है। महावीर स्वामी ने अपने जीवन काल में एक संघ की स्थापना की। इस संघ में ग्यारह प्रमुख अनुयायी सम्मिलित थे। ये अनुयायी क्या कहलाए? गणधर कहलाए। इनके नाम है इंद्रभूति, अग्निभूति, वायुभूति, ये तीनों भाई थे। आर्य व्यक्त, सुधर्मन, मंडित, मौर्यपुत्र, अंकपित, अचल भ्राता, मेतार्य, प्रभास। महावीर की मृत्यु के पश्चात सुधर्मन जैन संघ का प्रथम अध्यक्ष बनता है। तो महावीर की मृत्यु के पश्चात कौन बनता है? सुधर्मन जो है जैन संघ का प्रथम अध्यक्ष बनता है। सुधर्मन की मृत्यु के पश्चात जो है जम्बू चौवालीस वर्षों तक संघ का अध्यक्ष बना रहा। कौन बना सुधर्मन के पश्चात? तो जम्बू बना था। अंतिम नंद राजा के समय संभूति विजय तथा भद्रबाहु संघ के अध्यक्ष थे। महावीर द्वारा प्रदत्त चौदह पूर्वों पूर्व या प्राचीनतम जैन ग्रंथों के विषय में जानने वाले ये दोनों अंतिम व्यक्ति थे, संभूति और भद्रबाहु। कालांतर में जैन संप्रदाय दो संप्रदायों में विभक्त हो गया। पहला है श्वेतांबर और दूसरा है आपका दिगंबर। श्वेतांबर वे थे जो श्वेत वस्त्र धारण करते थे, दिगंबर जो है वो हैं जो नग्न रहते थे या कोई वस्त्र धारण नहीं करते थे। स्थूल भद्र के अनुयायी श्वेतांबर कहलाए और जय भद्रबाहु के अनुयायी क्या है? दिगंबर कहलाए। यापनी जैन धर्म का एक संप्रदाय है, ये इंपॉर्टेंट है कि स्थूल भद्र के अनुयायी आपके श्वेतांबर, भद्रबाहु के अनुयायी आपके दिगंबर कहलाए। यापनी जैन धर्म का एक संप्रदाय है। प्रथम जैन सभा आपका 310 ईस्वी पूर्व में पाटलिपुत्र में स्थूलभद्र की अध्यक्षता में संपन्न हुई। तो प्रथम जैन सभा कहाँ आयोजित हुई? पाटलिपुत्र में 310 ईसा पूर्व में स्थूलभद्र की अध्यक्षता में हुई थी। इस सभा में जैन धर्म जो है बारह अंगों का संकलन किया गया। इस सभा में जो है जैन धर्म के बारह अंगों का संकलन किया गया। इसमें भद्रबाहु के अनुयायियों ने भाग नहीं लिया था। प्रथम जैन सभा में जो है किसने भाग नहीं लिया? तो भद्रबाहु के अनुयायी नहीं भाग लिए। द्वितीय जैन सभा छठी शताब्दी ईसा पूर्व पाँच सौ बारह ईस्वी में वल्लभी गुजरात में इसके अध्यक्ष कौन थे? तो देवार्धिगण या क्षमा श्रमण थे। तो अध्यक्ष कौन थे आपके? देवार्धिगण या क्षमा श्रमण थे। कब कब हुई? तो 512 ईस्वी में वल्लभी गुजरात में हुई थी दूसरी जैन सभा, याद रखिएगा।
की अध्यक्षता में संपन्न हुई। द्वितीय जैन सभा के समय जो है बारह अंग, बारह उपांग, दस प्रकीर्ण, छह छेद सूत्र, चार मूल सूत्र, अनुयोग सूत्र का संकलन किया गया। जैन साहित्य को, जैन साहित्य को आगम कहा गया या सिद्धांत कहा जाता है। इसके अंतर्गत जो है बारह अंग, बारह उपांग, दस प्रकीर्ण, छह छेद सूत्र, चार मूल सूत्र और दस प्रकीर्ण सूत्र, दो चूलिका सूत्र की गणना की जाती है। ये जैन आगम में बारह अंग कौन कौन से हैं तो इसका मतलब नहीं है, एक बार आप लोग देख लीजिए, लेकिन इसको पढ़ने की ज़रूरत नहीं है। इनमें ब्रह्मांड का वर्णन, प्राणियों का वर्गीकरण, खगोल विद्या, काल विभाजन, मरणोप मरणोत्तर जीवन का वर्णन आदि का उल्लेख प्राप्त होता है। बारह उपांग ये हैं आपके। इसमें जैन धर्म के उपदेश, विहार के जीवन, भिक्षुओं के कर्तव्य, यम नियम आदि का वर्णन है। चार मूल सूत्र ये हैं। उपयुक्त सभी ग्रंथ जो है श्वेतांबर संप्रदाय के लिए हैं। दिगंबर संप्रदाय के अनुयायी इनकी प्रामाणिकता को स्वीकार नहीं करते हैं। तो ये कौन मानता है सभी ग्रंथों को? तो श्वेतांबर संप्रदाय मानता है, दिगंबर इनको नहीं मानता है। देखते हैं अन्य जैन ग्रंथ और उनके रचनाकार कौन कौन है। तो कल्प सूत्र की रचना किसने की? भद्रबाहु ने की। स्याद स्यादवाद मंजरी की जो है मल्ली सेन ने की थी। यायावतार की सिद्ध सेन दिवाकर ने, न्याय दीपिका की धर्मशू धर्मभूषण ने, पंच विसंतिका की जो है पद्मनंदी ने। तो ये आपका इंपॉर्टेंट है कि कल्पसूत्र की रचना की थी किसने? भद्रबाहु ने। परिशिष्ट पर्वन की रचना किसने की? तो ये आपके हेमचंद्र ने की, ये इंपॉर्टेंट है। द्रव्य संग्रह नेमीचंद्र, तवार्थ सूत्र जो है उमा स्वामी, लोकवर्तिक जो है विद्यानंद स्वामी, प्रवचन सार आपके कुंद कुंद। तो ये आपके पहला है कल्प सूत्र याद रखिएगा, परिशिष्ट पर्वन याद रखिएगा। जैन साहित्य में अशोक के पौत्र संप्रति को जो है जैन मत का संरक्षक बताया गया है। अशोक का जो पौत्र था संप्रति, वो जो है जैन मत का संरक्षक था। वह उज्जैन में शासन करता था, जिसके कारण उज्जैन जो है जैन धर्म का प्रमुख केंद्र बन गया। तो उज्जैन क्या है? जैन धर्म का प्रमुख केंद्र था उस टाइम पे। जैनियों का दूसरा प्रमुख केंद्र जो था मथुरा था। पहला कौन था? उज्जैन, दूसरा मथुरा। यहाँ उनके यहाँ से अनेक मंदिर, प्रतिमाएं, अभिलेख आदि प्राप्त होते हैं। कलिंग का चेदी वंश चेदी शासक जो है खारवेल जैन धर्म का महान संरक्षक था। तो कलिंग का शासक कौन था? खारवेल था। किस वंश से था? तो चेदी वंश था, वंश से था।
इसने जो है भुवनेश्वर के निकट या नज़दीक उदयगिरी तथा खंडगिरी की पहाड़ियों को कटवा कर जैन भिक्षुओं के निवास के लिए विहार बनवाए थे, गुफा विहार बनवाए थे। राष्ट्रकूट राजाओं के शासनकाल नौवीं शताब्दी में गुजरात तथा राजस्थान में जैन धर्म ग्यारहवीं बारहवीं शताब्दी में अधिक लोकप्रिय रहा। तो राष्ट्रकूटों के टाइम पे भी जैन धर्म जो था ये लोकप्रिय था। खजुराहो के हिंदू मंदिर, हिंदू धर्म जो है जैन धर्म से संबंधित है। खजुराहो के जो मंदिर हैं वो हिंदू धर्म से भी संबंधित है और जैन धर्म से भी संबंधित है। माउंट आबू जो आपके राजस्थान में है कि दिलवाड़ा जैन मंदिर संगमरमर के बने हैं। तो संगमरमर के कौन से मंदिर बने हैं? तो दिलवाड़ा के जैन मंदिर जो माउंट आबू पर है राजस्थान में। इनका निर्माण जो है गुजरात के चालुक्य चालुक्य या सोलंकी शासक भीमदेव प्रथम ने करवाया था। तो दिलवाड़ा मंदिर का निर्माण किसने करवाया था? सोलंकी वंश के शासक भीम प्रथम ने करवाया था। के सामंत जो है विमल शाह ने करवाया। श्रवण बेलगोला कर्नाटक राज्य में स्थित है। तो श्रवण बेलगोला कहाँ स्थित है? कर्नाटक राज्य में स्थित है। यह गंग शासक रचमल्ल चतुर्थ या पंचमल के शासनकाल में चामुंड राय नामक उनके मंत्री ने करवाया था। तो श्रवण बेलगोला में जो मंदिर है कर्नाटक में, किसने उसका निर्माण करवाया? तो गंस, गंग वंश के शासक के जो मंत्री हैं चामुंड राय द्वारा करवाया गया था लगभग नौ सौ इक्यासी ईसा पूर्व में। बाहुबली या गोमतेश्वर, बाहुबली को हम क्या कहते हैं? गोमतेश्वर कहते हैं कि विशाल काय जैन मूर्ति का निर्माण जो है कराया गया श्रवण बेलगोला में। बाहुबली प्रथम जैन तीर्थंकर जो है ऋषभ देव के पुत्र माने जाते हैं। तो प्रथम तीर्थंकर आपके कौन है? ऋषभ देव। उनके पुत्र कौन माने जाते हैं? तो बाहुबली है, जिसे हम गोमतेश्वर कह रहे हैं। महामस्तिक महामस्तकाभिषेक जो है, महामस्तकाभिषेक जैन धर्म का एक महत्वपूर्ण उत्सव है जो बारह वर्ष के अंतराल पर कर्नाटक राज्य के श्रवण बेलगोला में आयोजित होता है। तो महामस्तकाभिषेक किसके लिए आयोजित होता है? बाहुबली के लिए। हर बारह वर्ष पे जो है कर्नाटक में आयोजित होता है। अब यहाँ से देखते हैं श्वेतांबर और दिगंबर में अंतर क्या है, यहाँ से हम देख लें। ये हैं आपके श्वेतांबर जो स्थूलभद्र के नेतृत्व में है, स्थूलभद्र जो सफ़ेद वस्त्र धारण करते थे। दिगंबर जो हैं आपके भद्रबाहु के नेतृत्व में है, भद्रबाहु के नेतृत्व में है, और ये नग्न रहते हैं, कपड़े नहीं पहनते। इस संप्रदाय के लोग श्वेत वस्त्र धारण करते हैं। इस संप्रदाय के लोग जो है पूर्णतया नग्न नग्न रहकर तपस्या करते हैं। इस मत के अनुसार स्त्री के लिए मोक्ष प्राप्ति संभव है। श्वेतांबर कहता है कि स्त्री के लिए जो है मोक्ष प्राप्ति संभव है। इस मत के अनुसार जो है स्त्री के लिए मोक्ष संभव नहीं है, मतलब ये स्त्री को नहीं मानते कि स्त्री मोक्ष प्राप्त कर सकती है।
इस संप्रदाय के लोग ज्ञान प्राप्ति के बाद भोजन ग्रहण करने में विश्वास करते हैं। दिगंबर मत के अनुसार आदर्श साधु भोजन नहीं ग्रहण करते हैं। इस मत के अनुसार जो है महावीर स्वामी विवाहित थे। श्वेतांबर कहता है कि महावीर महावीर स्वामी जो थे वो विवाहित थे, जबकि दिगंबर कहता है कि वो अविवाहित थे। इस मत के अनुसार जो नौ उन्नीसवें तीर्थंकर जो हैं आपके मल्लीनाथ, वो स्त्री थे। श्वेतांबर कहता है कि मल्लीनाथ जो थे वो स्त्री थे, जबकि दिगंबर कहता है कि मल्लीनाथ एक पुरुष थे। तो ये है आपका मेन डिफरेंस। आइए आगे देखते हैं। हाँ क्वेश्चन है, एमसीक्यूज करते हैं। फर्स्ट है, जैन धर्म के संस्थापक कौन है? आर्य सुधर्मा, पार्श्वनाथ, महावीर स्वामी, ऋषभदेव। तो ये आपके ऋषभदेव जो आदिनाथ हम जिनको कहते हैं प्रथम तीर्थंकर। जैन धर्म के मूल संस्थापक या प्रवर्तक आपके प्रथम तीर्थंकर ऋषभदेव या आदिनाथ माने जाते हैं। महावीर स्वामी जैन धर्म के चौबीसवें तीर्थंकर थे, जिन्होंने छठी शताब्दी ईसा पूर्व में जैन धर्म का प्रसार किया है। जैन धर्म के प्रथम तीर्थंकर कौन थे? तो ये आपके ऋषभदेव थे। जैन तीर्थंकर पार्श्वनाथ निम्नलिखित में से मुख्यतः किससे संबंधित है? वाराणसी, गिरी, ब्रज, कौशाम्बी, चंपा। तो ये आपके वाराणसी से संबंधित है। इनके पिता जो है काशी के राजा थे। पार्श्वनाथ तेईसवें जैन तीर्थंकर हैं। इनका जन्म वाराणसी के राजा अश्वसेन के यहाँ हुआ था। इनकी माता का नाम वामादेवी था और इनका जो चिन्ह है सर्प है। और महावीर स्वामी का तो सिंह है। अब ऋषभ देव का जो पहले तीर्थंकर हैं उनका जो है वृषभ या बैल है। सूची फर्स्ट को सूची सेकंड से सुमेलित करना है। तीर्थंकर और प्रतिमा लक्षण दिया हुआ है। तो आदिनाथ किससे संबंधित थे? आपके वृषभ से या बैल से संबंधित है। पार्श्वनाथ आपके सर्प से संबंधित है। मल्लीनाथ आपके जल कलश से संबंधित है। संभवनाथ आपके अश्व से संबंधित है या घोड़ा से। इस तरह से आपका आंसर हो जाएगा ए। आगे देखते हैं। क्वेश्चन नंबर है फाइव। तीर्थंकर और उनके संज्ञान है। पार्श्वनाथ जो है आपके सर्प से संबंधित है पार्श्वनाथ। आदिनाथ जो है वृषभ से, बैल से। महावीर आपके सिंह से संबंधित है। शांतिनाथ जो है हिरण से। इस तरह से आपका आंसर हो जाएगा डी। तीर्थंकर और निर्वाण स्थल कौन सा सही सुमेलित नहीं है पूछा जा रहा है। ऋषभनाथ जो है अष्टपाद निर्वाण स्थल से संबंधित है, अष्टापाद। वासुपूज्य, वासुपूज्य जो है सम्मेद शिखर से नहीं संबंधित है, इसलिए इसके आंसर बी सही है, मतलब बी जो है गलत है। नेमिनाथ जो है ऊर्ज पंथ से संबंधित है, महावीर आपके पावापुरी से। सम्मेद शिखर से कौन है? तो सम्मेद शिखर से आपके पार्श्वनाथ जी हैं।
क्वेश्चन नंबर है सिक्स, सॉरी सेवन। निम्नलिखित तीर्थंकरों पर विचार कीजिए, उनको सही काल क्रमानुसार व्यवस्थित कीजिए। अभिनंदन, मनु सुव्रतनाथ, विमलनाथ, पद्म प्रभु। तो ये है आपका ए। सबसे पहले आएंगे आपके अभिनंदन, फिर आएंगे आपके पद्म प्रभु सेकंड पे, और फिर आएगा आपका विमलनाथ थर्ड पे, फोर्थ पे आपके आएंगे मनु सुव्रतनाथ। क्वेश्चन नंबर है एट, महावीर स्वामी का जन्म कहाँ हुआ? कुंडग्राम में, मगध में, पाटलिपुत्र में, वैशाली में। तो इनका आंसर है ए, कुंडग्राम में जो है महावीर स्वामी का जन्म हुआ था, वैशाली के कुंडग्राम में। महावीर स्वामी का जन्म कुंडग्राम या कुंडलपुर में वैशाली के निकट लगभग पाँच सौ निन्यानवे ईसा पूर्व में हुआ। इनकी माता जो थी त्रिशला थी, लिच्छवी चेटक के बहन थी चेटक की। पिता जो थे सिद्धार्थ थे, ग्रातिक क्षत्रियों के संघ के प्रधान थे। उनके बड़े भाई कौन थे? नंदीवर्धन थे। कुछ प्राचीन संस्करण एनसीईआरटी के अनुसार महावीर स्वामी का जन्म 540 ईसा पूर्व भी बताते हैं। कुंडलपुर जन्म स्थान महावीर स्वामी का है। गौतम बुद्ध का कहाँ है? आप लोग कमेंट बॉक्स में आंसर करके बताइए। जैन धर्म, जैन धर्म के प्रवर्तक महावीर जी का मोक्ष स्थान कहाँ है? मनेर, पावापुरी, जा, राजगीर, जालनकोट। तो यह है उनका पावापुरी में इनकी मृत्यु हुई थी। जैन धर्म के प्रवर्तक महावीर स्वामी का मोक्ष स्थान या निर्वाण जो है पावापुरी में स्थित है। बिहार शरीफ से आठ किलोमीटर दक्षिण पूर्व पावापुरी जैनियों का प्रमुख स्थल है। पावापुरी बिहार के नालंदा से 25 किलोमीटर दूर स्थित है। भगवान महावीर ने 527 ईसा पूर्व अर्थात बहत्तर वर्ष की आयु में बिहार के पावापुरी में कार्तिक कृष्ण अमावस्या को निर्वाण या मोक्ष प्राप्त किया था। महावीर जैन की मृत्यु निम्नलिखित में से किस नगर में हुई? राजगीर, पावापुरी, सांची, समस्तीपुर। तो ये है आपके पावापुरी। तीर्थंकर शब्द संबंधित है बौद्ध, हिंदू, ईसाई, जैन। तो ये जैनों से संबंधित है। तीर्थंकर शब्द जैन धर्म से संबंधित है। जैन धर्म में कुल चौबीस तीर्थंकर माने जाते हैं, जिन्होंने समय समय पर जैन धर्म का प्रचार प्रसार किया। जैन धर्म के प्रथम तीर्थंकर ऋषभ देव तथा अंतिम तीर्थंकर आपके महावीर स्वामी हैं। जैन तीर्थंकरों के क्रम में अंतिम कौन था? तो ये आपके महावीर थे, चौबीसवें नंबर के, चौबीसवें तीर्थंकर हैं। ऋषभ देव आपके फर्स्ट हैं, पार्श्वनाथ आपके ट्वेंटी थर्ड हैं। निम्नलिखित में से कौन एक जैन तीर्थंकर नहीं है? चंद्रप्रभु, नेमी, नाथ मुनि और संभव। तो ये है आपके नाथ मुनि जो है जैन तीर्थंकर नहीं है।
प्रभा, प्रभासगिरी तीर्थ जिनका तीर्थ स्थल है, कहाँ है? तो जैन में है। प्रभासगिरी उत्तर प्रदेश के कौशाम्बी में स्थित जैन तीर्थ तीर्थ स्थल है। कौशाम्बी का प्रभासगिरी स्थल जो है छठे जैन तीर्थंकर पदम प्रभ से संबंधित है। जैन धर्म में पूर्ण ज्ञान के लिए क्या शब्द किया गया है? तो कैवल्य। जिनको पूर्ण ज्ञान प्राप्त होता है उसको हम क्या कहते हैं? कैवल्य कहते हैं। जैन धर्म में पूर्ण ज्ञान के लिए कैवल्य शब्द का प्रयोग किया गया है। महावीर स्वामी के बारह वर्ष की कठोर तपस्या तथा साधना के पश्चात जृंभिका ग्राम के समीप ऋजुपालिका नदी के तट पर एक साल वृक्ष के नीचे कैवल्य या पूर्ण ज्ञान प्राप्त हुआ था। वे केवलिन कहलाए थे। तो ये आपकी नदी कौन सी है? ऋजुपालिका। ग्राम कौन सा? जिम्भृक गाँव है। और वृक्ष कौन सा है? तो साल वृक्ष है। याद रखिएगा ये सभी। महावीर स्वामी को किस नदी के तट पर ज्ञान प्राप्त हुआ है? तो ये आपके ऋजुपालिका नदी है। त्रिरत्न सिद्धांत, सम्यक धारण, चरित्र, सम्यक ज्ञान, जिस धर्म की महिमा है वह कौन है? तो ये आपका जैन धर्म से संबंधित है और बौद्ध धर्म से संबंधित है आपका बुद्ध धम्म संघ। जैन धर्म में मोक्ष के लिए तीन साधन बताए गए हैं, सम्यक धारण या दर्शन, ये इंपॉर्टेंट है आपके लिए, चरित्र और ज्ञान। इन तीनों जो है जैन धर्म की संज्ञा दी गई तीनों को त्रिरत्न के रूप में। त्रिरत्न या त्रि, तीन रत्न जैसे सटीक ज्ञान, सच्ची आस्था और सटीक क्रिया निम्नलिखित में से किससे संबंधित है? तो ये आपका जैन धर्म से संबंधित है। कौन सा दर्शन त्रिरत्न को मानता है? तो इसमें आपका जो है बौद्ध और जैन दोनों ही होंगे। बौद्ध में बुद्ध धर्म संघ है और जैन जैन में आपका सम्यक दर्शन, ज्ञान और देखते हैं यहाँ पे। जैन धर्म जो है, जैन दर्शन में मोक्ष के लिए तीन साधन आवश्यक बताए गए हैं, दर्शन, ज्ञान और चरित्र। इन तीनों को ही जैन धर्म में त्रिरत्न कहा गया। बुद्ध धर्म संघ में बौद्ध धर्म के जो है त्रिरत्न माने जाते हैं। तो बौद्ध धर्म के भी त्रिरत्न हैं और जैन धर्म के भी त्रिरत्न है। अणुव्रत सिद्धांत का प्रतिपादन किसने किया है? तो जैन धर्म ने किया है। जैन धर्म में पांच पंच महाव्रत, जिसे हम अहिंसा, सत्य, ब्रह्मचर्य, अस्तेय और अपरिग्रह की व्यवस्था की गई है। जैन धर्म में गृहस्थों के लिए जो है पांच पंच महाव्रत अणुव्रत के रूप में व्यवहरित किया गया है, क्योंकि संसार में रहते हुए इन महाव्रतों का पूर्णतः पालन करना संभव नहीं है। इसलिए आंशिक रूप से इनके पालन के लिए जो है अहिंसा अणुव्रत, सत्य अणुव्रत, अस्तेय अणुव्रत और ब्रह्मचर्य अणुव्रत, अपरिग्रह अणुव्रत का पालन करना है। स्यादवाद सिद्धांत किससे संबंधित है? तो ये आपका जैन धर्म से संबंधित है।
स्यादवाद। महावीर स्वामी जो है जैन धर्म के चौबीसवें तीर्थंकर हैं। इन्होंने वेदों की अपौरुषता स्वीकार करने से इनकार कर दिया है। धार्मिक, सामाजिक रूढ़ियों एवं पाखंडों का विरोध किया है। उन्होंने आत्मवादियों तथा नास्तिकों के एकांतिक मतों को छोड़कर बीच का मार्ग अपनाया है, जिसे अनेकांतवाद अथवा स्यादवाद कहा गया है। स्यादवाद को सप्तभंगी नाम से भी जाना जाता है। यह ज्ञान की सापेक्षता का सिद्धांत है। स्यादवाद संबंधित है तो ये आपके जैन धर्म से संबंधित है। निम्नलिखित में से कौन से सिद्धांत जैन धर्म से संबंधित है? अनेकांतवाद, शून्यवाद, सर्वस्तिवाद और स्यादवाद। तो यह है आपका एक और चार। अनेकांतवाद और स्यादवाद आपका जैन धर्म से संबंधित है, जबकि शून्यवाद और सर्वस्तिवाद आपका बौद्ध धर्म से संबंधित है। अनेकांतवाद अथवा स्यादवाद जैन धर्म से संबंधित महावीर की, महावीर स्वामी ने आत्मवादियों तथा नास्तिकों के एकांतिक मतों को छोड़कर बीच का मार्ग अपनाया, जिसे अनेकांतवाद या साधवाद कहा गया है। जैन धर्म के अनुसार सृष्टि की रचना एवं पालन पोषण सार्वभौमिक विधान से हुआ है। जैन दर्शन के अनुसार, किसके? जैन दर्शन के अनुसार समस्त विश्व विश्व जीव अथवा अजीव नामक दो नित्य एवं स्वतंत्र तत्वों से मिलकर बना है। जीव जो है चेतन तत्व है, जबकि अजीव अचेतन या जड़ तत्व है। यहाँ जीव से तात्पर्य उपनिषदों की सार्वभौमिक आत्मा से न होकर व्यक्तिगत आत्मा से है। जैन मतानुसार आत्माएँ अनेक होती हैं, सृष्टि के कण कण में जीवों का वास होता है। अनेकांतवाद निम्नलिखित में से किसका क्रोड सिद्धांत एवं दर्शन है? बौद्ध मत का, जैन मत का, तो ये आपका जैन मत हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन सा धर्म विश्व विनाशकारी प्रलय की अवधारणा में विश्वास नहीं करता है? बौद्ध, हिंदू, जैन, इस्लाम। तो ये आपका जैन धर्म है जो विश्व विनाशकारी प्रलय की अवधारणा में विश्वास नहीं करता है। जैन धर्म का आधारभूत बिंदु है कर्म, अहिंसा, निष्ठा, विराग। तो ये है आपका अहिंसा। अहिंसा जो है जैन धर्म का आधार बिंदु है। जैन धर्म में सम्यक चरित्र के अंतर्गत परिव्राजकों तथा तापसों के लिए अहिंसा, सत्य, अस्तेय, अपरिग्रह, ब्रह्मचर्य नामक महाव्रत की व्यवस्था की गई है। यापनी किसका एक संप्रदाय है? तो ये आपका जैनों का एक संप्रदाय है। यापनी जैन धर्म का एक संप्रदाय है जिसकी उत्पत्ति यद्यपि दिगंबर संप्रदाय से हुई है, तथापि तथापि ये कतिपय श्वेतांबर मान्यताओं का भी पालन करते हैं। तो दिगंबर और श्वेतांबर दोनों मतों का पालन करते हैं। भारत की धार्मिक प्रथाओं के संदर्भ में स्थानकवासी संप्रदाय किससे संबंधित है? बौद्ध मत, वैष्णव मत, जैन मत, शैव मत। तो ये आपका जैन मत से संबंधित है।
स्थानकवादी श्वेतांबर जैनों का एक संप्रदाय है। इसकी स्थापना सोलह सौ तिरपन में ईस्वी में हुई थी। यह संप्रदाय अपने पूर्ववर्ती सुधारवादी संप्रदाय लोंका, जिसकी स्थापना लोकांसा ने की थी, से उत्पन्न हुआ है। इस संप्रदाय के लोग मूर्तियों की पूजा नहीं करते हैं। निम्नलिखित में से कौन सबसे पूर्वकालिक जैन ग्रंथ कहलाता है? बारह अंग, चौदह पूर्व, बारह उपांग और चौदह पूर्व उपपूर्व। तो ये है आपकी चौदह पूर्व जो है सबसे पूर्वकालिक जैन ग्रंथ कौन कहलाते हैं? चौदह पूर्व कहलाते हैं। चौदह पूर्व प्राचीनतम प्राचीनतम जैन ग्रंथ है। अंतिम नंद राजा के समय संभूति संभूति विजय भद्र तथा भद्रबाहु जैन संघ के अध्यक्ष थे तथा ये ही महावीर द्वारा प्रदत्त चौदह पूर्वों के विषय में जानने वाले अंतिम व्यक्ति थे। प्रारंभिक जैन साहित्य निम्नलिखित में से किस भाषा में है? तो ये अर्धमागधी भाषा में लिखे गए थे प्रारंभिक जैन। प्राय यहाँ से देखते हैं एक्सप्लेनेशन से। प्राय सभी प्रारंभिक धार्मिक जैन साहित्य जो है प्राकृत की विशिष्ट शाखा अर्धमागधी में लिखे गए हैं। इसके बारह अंग अर्धमागधी में लिखे गए हैं। बाद में जैन धर्म ने प्राकृतिक भाषा को अपनाया और ये ग्रंथ छठी ईसा पूर्व शताब्दी में गुजरात में वल्लभी नामक स्थान पर अंतिम रूप से संकलित किए गए। आज जैन साहित्य लगभग सभी भाषाओं में अनुदित अनुदित मतलब अनुवाद किया गया है इसका। निम्नलिखित में से कौन सा स्थल पार्श्वनाथ से संबंध होने के कारण जैन सिद्ध क्षेत्र माना जाता है? चंपा, सम्मेद शिखर, पावा, उर्जयंत। ये आपका सम्मेद शिखर में ही इनकी मृत्यु हुई थी पार्श्वनाथ की। पार्श्वनाथ जैन धर्म के तेईसवें तीर्थंकर हैं, जिनका जन्म वाराणसी महावीर स्वामी से 250 वर्ष पहले लगभग 850 ईसा पूर्व में हुआ था। काशी के शासक इक्ष्वाकु वंशी अश्वसेन इनके पिता हैं तथा महारानी वामा उनकी माता। तीस वर्ष की आयु के बाद उन्होंने गृह त्याग कर आजीवन वैराग्य तथा तपस्या लगाया। वाराणसी के निकट आश्रम मद उद्यान में समाधि होकर कठिन तपस्या करने के उपरांत उन्हें चौरासी दिन, चौरासीवें दिन में जो है उनको कैवल्य या ज्ञान प्राप्त होता है। पार्श्वनाथ का परिनिर्वाण सम्मेद शिखर या सम्मेद पर्वत पर हुआ। इसी कारण यह जैन सिद्ध क्षेत्र माना जाता है। निम्नलिखित में से निम्नलिखित में से कौन सा आरंभिक जैन साहित्य का भाग नहीं है? थेरी गाथा, सूत्रकृतांग, अचरांग सूत्र, बृहत्कल्प सूत्र। तो ये है आपका ये थेरी गाथा जो है आरंभिक जैन साहित्य का भाग नहीं था। थेरी गाथा बौद्ध साहित्य का है, बौद्ध साहित्य से संबंधित है। अचरांग सूत्र, सूत्रकृतांग और बृहत्कल्प सूत्र आरंभिक जैन साहित्य के भाग हैं। जैन संप्रदाय के प्रथम विभाजन के समय श्वेतांबर संप्रदाय के संस्थापक कौन थे? तो ये आपकी स्थूलभद्र थे। श्वेतांबर संप्रदाय के संस्थापक स्थूलभद्र और दिगंबर के भद्रबाहु हैं। मौर्य काल में मौर्य काल में मगध में अत्यंत भीषण दुर्भिक्ष या अकाल पड़ा। फलतः वहाँ रहने वाले जैन संघ के भद्रबाहु श्रुत केवली अपने अनुयायियों को लेकर दक्षिण में चले गए। जैन संघ का यह भाग दक्षिण मैसूर के पुट्टाण प्रदेश में बस गया। अकाल समाप्त होने के बाद भद्रबाहु अपने अनुयायियों के साथ यहाँ पुनः लौट आए, किंतु जैन संघ के नियमों को लेकर भद्रबाहु और स्थूल स्थूलभद्र के बीच जो है मतभेद हो गया। स्थूलभद्र अकाल के समय मगध में ही रहे थे, उनके अनुयायी भी वहीं थे, मगध में ही। उन्होंने अपने अनुयायियों को सफ़ेद वस्त्र धारण करने के लिए निर्देश दिए थे स्थूलभद्र ने, किंतु भद्रबाहु ने निर्वस्त्र रहने के लिए अपने अनुयायियों को शिक्षा दी। इस प्रकार जैन जैन संप्रदाय दो भागों में विभक्त हो गए, श्वेतांबर और दिगंबर। महा भगवान महावीर स्वामी का प्रथम शिष्य कौन था? तो इनका दामाद जमाली था। भगवान महावीर का जन्म जो है क्षत्रिय सामंत सिद्धार्थ के यहाँ पाँच सौ निन्यानवे ईसा पूर्व में हुआ था। इनकी पत्नी का नाम यशोदा था। इनसे उनसे जो पुत्री उत्पन्न हुई वो कौन सी? प्रियदर्शना या अड़ोज्या नाम था उनका। उस पुत्री का विवाह जमाली के क्षत्रिय जमाली से हुआ था, जो क्षत्रिय वंश से संबंधित है, जो बाद में महावीर का अनुयायी या शिष्य भी बना। उनका प्रथम शिष्य जमाली था। महावीर का प्रथम अनुयायी कौन था? तो जमाली था। किस जैन सभा में अंतिम रूप से श्वेतांबर आगम का संपादन हुआ? तो यह है आपका पाटलिपुत्र में। चंद्रगुप्त मौर्य के शासनकाल में पाटलिपुत्र में प्रथम जैन सम्मेलन आयोजित किया गया, जिसमें श्वेतांबर आगम का संपादन किया गया। चूँकि प्राचीन जैन शास्त्र नष्ट हो गए थे, अतः उन्हें पुनः एकत्र करने के लिए चतुर्थ शताब्दी ईसा पूर्व में इस प्रथम जैन महासभा का आयोजन किया गया था, जिसमें भद्रबाहु के अनुयायियों ने भाग नहीं लिया था। जैन साहित्य के जैन साहित्य से संबंधित कथनों पर पढ़िए और सही तत्वों का चयन कीजिए। श्वेतांबर धर्म सूत्र में बारह अंग शामिल हैं। श्वेतांबर परंपरा के अनुसार इन अंगों का संकलन वल्लभी में आयोजित एक धर्म सभा में किया गया था। तो इसका आंसर है डी, एक सही है लेकिन दूसरा आपका गलत है। प्रथम धर्म सभा कहाँ हुई थी? तो ये आपके पाटलिपुत्र में हुई थी प्रथम जैन सभा जिसे हम कहते हैं।
श्वेतांबर मतानुयायियों ने प्रथम जैन संगीति जो है तीन सौ ईसा पूर्व में पाटलिपुत्र में आयोजित हुई थी। बारह अंगों का संकलन इसमें किया गया था। दिगंबरों का मानना था कि महावीर की शिक्षाएँ बारह अंगों का या बारह अंगों का ज्ञान लुप्त हो चुका है। इन्होंने इस सभा में भाग नहीं लिया था। वर्धमान महावीर की माता लिच्छवी के मुख्य चेटक की पुत्री थी, तो पुत्री नहीं थी, बहन थी। गौतम बुद्ध की माता कोली राजवंश की राजकुमारी थी। तेईसवें तीर्थंकर आपके पार्श्वनाथ बनारस के थे, तो ये आपका दो और तीन सही है। वर्धमान महावीर की माता त्रिशला विदेह दत्ता जिसे हम कहते हैं, वैशाली के लिच्छवी कुल के प्रमुख चेटक की बहन थी, न कि पुत्री। इस कारण मातृपक्ष से वे मगध के हर्यक वंश बिंबिसार तथा अजातशत्रु के निकट संबंधी थे। तेईसवें तीर्थंकर पार्श्वनाथ का जन्म जो है वाराणसी में हुआ था। भगवान महावीर से लगभग 250 वर्ष पहले हुआ था इनका। प्राचीन धर्म के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? स्थूल भद्र स्थूल बाहु के नेतृत्व में दक्षिण भारत में जैन धर्म का प्रचार हुआ। तो ये स्थूल बाहु स्थूल बाहु के नेतृत्व में भद्रबाहु के नेतृत्व में किसके? भद्रबाहु। इन्हीं के साथ चंद्रगुप्त मौर्य भी गए थे दक्षिण भारत में, जिन्होंने संलेखना पद्धति या बिना कुछ खाए पिए अपने शरीर का त्याग दिया था श्रवणबेलगोला में। पाटलिपुत्र में हुई परिषद के पश्चात जो जैन धर्म के लोग भद्रबाहु के नेतृत्व में रहे वे श्वेतांबर कहलाए। तो जो ये गलत है, जो स्थूल भाव स्थूल भद्र के नेतृत्व में रहे वे श्वेतांबर कहलाए। प्रथम शतक ईसा पूर्व में जैन धर्म को कलिंग राज कलिंग के राजा खारवेल का समर्थन मिला। बौद्धों के विपरीत जैन धर्म की प्रारंभिक अवस्था में जैन धर्म के लोग चित्रों का पूजन करते थे। तो कौन सा सही है? तो ये आपका सिर्फ सी सही है, बाकी एक भी गलत था, बी भी गलत था और डी भी गलत है। तो यहाँ से आप लोग देख लीजिए। क्वेश्चन नंबर है फोर्टी टू, निम्नलिखित में से कौन सा कथन जैन सिद्धांत के अनुरूप है? कर्म को विनष्ट करने का सुनिश्चित मार्ग तप, तपस्या है। प्रत्येक वस्तु में चाहे वह सूक्ष्मतम कण हो, आत्मा होती है। कर्म आत्मा का विनाशक है और अवश्य इसका अंत करना चाहिए। तो इसका आंसर है आपका डी, तीनों ही कथन आपके सही हैं। जैन सिद्धांत के अनुसार सृष्टि के कण कण में जीवों का वास है। इस सिद्धांत को कर्म का बंधन का कारण तथा सूक्ष्म तत्व भूतत्व माना गया है, जो जीव में प्रवेश कर उसे नीचे उसे नीचे संसार की ओर खींच लाता है। जब कर्म का जीव की ओर प्रवाह रुक जाता है तो उस अवस्था को संवर कहते हैं। जब जीव में पूर्व मौजूद कर्मों का विनाश होने लगता है तो उस अवस्था को निर्जरा कहते हैं। जैनियों का विश्वास है कि प्रत्येक जीव अपने पूर्व संचित कर्मों के अनुसार ही शरीर धारण करता है। जब जीव को कर्म का अवशेष बिल्कुल समाप्त हो जाता है, उस स्थिति को जैन धर्म में मोक्ष कहते हैं। जैन धर्म में मोक्ष के लिए तीन साधन आवश्यक बताए गए हैं, जिन्हें त्रिरत्न जैसे सम्यक दर्शन, सम्यक ज्ञान, सम्यक चरित कहा जाता है। महावीर ने मोक्ष के लिए कठोर तपस्या एवं काया क्लेश पर भी बल दिया है। मोक्ष के पश्चात जीव आवागमन के चक्र से छुटकारा पा जाता है। वह अनंत चतुष्टय, अनंत ज्ञान, अनंत दर्शन, अनंत वीर्य, अनंत सुख की प्राप्ति कर लेता है। समाधि मरण किस दर्शन से संबंधित है? तो ये आपका जैन धर्म से संबंधित है। संलेखना या समाधि मरण या संथारा संथारा, समाधि मरण और संलेखना जीवन के अंतिम समय में मृत्यु निकट जानकर स्वेच्छा से अपनाई जाने वाली एक जैन प्रथा है। इसमें क्या होता है? भूख प्यास मतलब बिना कुछ खाए पिए शरीर को त्याग देना है, मृत्यु हो जाना, उसे हम कहते हैं संलेखना संथारा। व्यक्ति को यह लगने लगता है कि वह मृत्यु के करीब है तो वह कुछ खुद खाना पीना त्याग देता है। इसे दिगंबर जैन शास्त्र के अनुसार समाधि मरण या संलेखना कहा जाता है। श्वेतांबर साधा पद्धति में इसे संथारा कहा जाता है। निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। दक्षिण भारत के इक्ष्वाकु शासक बौद्ध मत के विरोधात्मक थे। पूर्वी भारत के पाल शासक बौद्ध मत के समर्थक थे। तो इसका आंसर है बी, केवल दूसरा ही सही है। दक्षिण भारत में तृतीय और चतुर्थ शताब्दी के दौरान आंध्र आंध्र में इक्ष्वाकु वंश का शासन था। इस वंश के साथ इस वंश के यहाँ कुल सात शासक हुए, जिनकी लगभग सभी रानियाँ बौद्ध मतावलंबी थीं। यहाँ नागार्जुन कोंडा स्थित मूर्तियों में बुद्ध की विशाल मूर्तियाँ शामिल हैं। यद्यपि इक्ष्वाकुओं ने वैदिक धर्म का पालन किया, किंतु उन्होंने किंतु इन्होंने साथ ही बौद्ध धर्म का समर्थन भी किया। बंगाल में पाल शासन के दौरान बंगाल महत्वपूर्ण बौद्ध केंद्र के रूप में उभरा। ऐसा पाल वंश द्वारा बहु बौद्ध मत के समर्थन के कारण संभव हुआ था। आजीवक संप्रदाय के संस्थापक थे आनंद, राहुल भद्र, मक्खली गोसाल, उपाली। तो ये आपके मक्खली गोसाल जो हैं आजीवक संप्रदाय के संस्थापक थे। मक्खली गोसाल प्रारंभ में महावीर महावीर के शिष्य थे, किंतु बाद में मतभेद के चलते ही इन्होंने महावीर की शिष्यता त्याग कर आजीवक नामक संप्रदाय की स्थापना की। इनका मत नियतिवाद कहा जाता है, जिनके अनुसार संसार की प्रत्येक वस्तु भाग्य द्वारा नियंत्रित एवं संचालित होती है। निम्नलिखित में से किसने प्रतिपादित किया कि भाग्य ही सब कुछ निर्धारित करता है, मनुष्य असमर्थ होता है? तो यह है आजीविकों ने कहा था। संप्रदाय जो नियतिवाद नियति की अटलता में विश्वास करता है तो वह आजीवक संप्रदाय है, जिसकी स्थापना मखलीपुत्र गोसाल ने की है, मक्खलि गोसाल ने की है।
फोर्टी एट नंबर क्वेश्चन है। आचार्य और सिद्धांत हैं, देखते हैं कौन किसने दिया। तो लकुलिस लकुलिस ने कौन सा सिद्धांत दिया है? तो ये पाशुपात सिद्धांत, पाशुपात से संबंधित थे। नागार्जुन जो है वो आपके शून्यवाद से सिद्धांत से समर्थित है। भद्रबाहु जो है वो आपके जैन से संबंधित है। गोसाल मखली पुत्र, मखली गोसाल जो है आपके आजीवक संप्रदाय से संबंधित हैं। इस तरह से आपका आंसर हो जाएगा बी। क्वेश्चन नंबर है फोर्टी नाइन। बराबर की गुफाओं का उपयोग किसने आश्रय गृह के रूप में किया? तो आजीविकों ने किया था। मौर्य युग में पर्वत गुफाओं को काटकर निवास स्थान बनाने की कला का पूर्ण विकास हुआ। अशोक अशोक तथा उसके पौत्र दशरथ के समय बराबर तथा नागार्जुनी पहाड़ियों को काटकर आजीविकों के लिए आवास बनाए गए थे। अशोक के समय बराबरी, बराबर पहाड़ी की गुफाओं में सुदामा सुदामा गुफा, कड़चौपड़ गुफा नामक गुफाएँ सर्वप्रसिद्ध थी। यही जो है आजीविकों को दी गई थी। उत्तर प्रदेश में बौद्ध एवं जैनियों दोनों के ही प्रसिद्ध तीर्थस्थल हैं। वो कौन सा है? तो कौशाम्बी है। प्रयागराज या इलाहाबाद के दक्षिण पश्चिम में लगभग तैंतीस मील की दूरी पर स्थित कोसम नामक स्थान ही प्राचीन काल का कौशाम्बी था। वैदिक एवं जैन साहित्य में अनेक बार कौशाम्बी का उल्लेख हुआ है। पुराणों के अनुसार हस्तिनापुर के राजा निचक्षु ने हस्तिनापुर के गंगा गंगा के प्रवाह में बह जाने के बाद इस नगर की स्थापना करवाई थी। जैन ग्रंथ के अनुसार कुसाम्ब नामक वृक्षों के अधिकता के कारण इस नगर का नाम कौशाम्बी पड़ा था। यह नगर जैन तथा बौद्ध दोनों से संबंधित है। महात्मा बुद्ध ने इस नगर में जाकर कई बार धर्मोपदेश दिया था, धर्म का उपदेश दिया था, लोगों को अपना शिष्य बनाया। यहाँ अनेक विहार थे। सर्वप्रमुख घोषिता राम विहार, जिसका निर्माण श्रेष्ठी नाम श्रेष्ठी घोष घोषित ने करवाया था तथा जैन धर्म के छठे तीर्थंकर पदम प्रभ का प्रसिद्ध मंदिर प्रभास गिरी यहीं अवस्थित है। निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है? श्रवण बेलगोला स्थित गोमतेश्वर की प्रतिमा जैनियों के अंतिम तीर्थंकर को दर्शाती है। भारत का सबसे बड़ा बौद्ध मठ अरुणाचल प्रदेश में स्थित है। खजुराहो के मंदिर चंदेल राजाओं द्वारा बनाए गए थे। होयसल मंदिर जो है शिव को समर्पित है। तो इसका ऑप्शन है आपका ए ए सही है। देखते हैं, श्रवण बेलगोला कर्नाटक राज्य में स्थित है। यह गंग शासक रचमल्ल या चतुर्थ रचमल चतुर्थ पंचमल के शासनकाल में चामुंड राय नामक मंत्री ने लगभग नौ सौ इक्यासी ईस्वी में बाहुबली या गोमतेश्वर की विशालकाय सेवेंटी सेवेंटी मतलब फिफ्टी सेवन फीट ऊंची जैन मूर्ति का निर्माण कराया। बाहुबली प्रथम जैन तीर्थंकर ऋषभ देव के पुत्र माने जाते हैं।
श्रवण बेलगोला में गोमतेश्वर की विशाल प्रतिमा किसने स्थापित करवाई थी? तो ये चामुंड राय ने, गंग शासक। महान धार्मिक घटना महास्तव महामस्तसा मस्तकाभिषेक जो है निम्नलिखित में से किससे संबंधित है और किसके लिए की जाती थी? ये बाहुबली के लिए है। हर बारहवें वर्ष इसका आयोजन किया जाता है। तो यह जैन धर्म का एक महत्वपूर्ण उत्सव है जो बारह वर्ष के अंतराल पर कर्नाटक राज्य में के श्रवण बेलगोला में आयोजित किया जाता है। यहाँ पर भगवान संत गोमेश गोमतेश्वर या बाहुबली की 57 फीट की ऊंची मूर्ति स्थापित की गई है। इस तरह से हमारा नया चैप्टर आ गया है, शैव तथा भागवत धर्म। इसको हम पढ़ते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you for watching friends.